स्टार्ट करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। सबसे पहले बोला है कि find x plus one to the power six plus x minus one to the power six. तो हम सबसे पहले क्या करते हैं कि अलग-अलग इसे निकालते हैं, है ना। सबसे पहले हम x प्लस वन का पावर सिक्स को निकालते हैं। अब जरा बताओ, इसमें तो पहला पे x है और दूसरा पे वन है, तो जब हम सिक्स सी जीरो लिखेंगे तो पहला वाला बचेगा कि दूसरा वाला बचेगा? पहला वाला बचेगा ना, समझ रहे बात को ना, पहला वाला बचेगा और दूसरा पे पावर जीरो बन जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। फिर सिक्स सी, अच्छा कोई बच्चा ये नहीं सोच सकता है कि सर क्या इसे वन प्लस एक्स नहीं लिखा जा सकता है? अरे एक्स प्लस वन को वन प्लस एक्स लिखा जा सकता है कि नहीं?
यस सर लिखा जा सकता है।
उस तरह भी करोगे तो वही आंसर आएगा, कोई गलती आंसर नहीं आएगा, ठीक है ना।
यस सर।
तो फोर सी वन, एक्स का पावर कितना होगा, छः में से गया पाँच, वाई लिखेंगे नहीं, प्लस सिक्स सी टू। नहीं तो एक काम करते हैं ना, इसको उसी तरह बना दे क्या, उल्टा करके, बोलो, दोनों तरह से सेम ही आंसर आएगा। अरे जल्दी बोलो भाई,
सर वैसे ही बना दीजिए तब।
क्योंकि यहां से एक कॉन्सेप्ट भी समझ में आएगा ना। इस हमको मतलब ऐसे ऐसे बोल रहे हैं कि x प्लस वन का पावर सिक्स को आप सबसे पहले वन प्लस एक्स का पावर सिक्स लिख लें, क्योंकि अंदर ही अंदर हम वन प्लस एक्स कर दे क्या फ़र्क पड़ता है, है ना। अब फिर हम इसको अगर ऑपरेट करें तो ये सिक्स सी जीरो होगा, फिर plus six C one x का पावर वन हो जाएगा, plus six C two x square हो जाएगा, plus six C three x cube हो जाएगा, plus six C four x four हो जाएगा, plus six C five x five हो जाएगा, plus six C six x six हो जाएगा। बस यही था। अब अगेन ऑल्सो, ऑल्सो जरा बताओ आप हमें, x माइनस वन का पावर सिक्स को क्या वन माइनस एक्स का पावर सिक्स लिखा जा सकता है क्या? पहले बोलो, लिखा जा सकता है कि नहीं? अगला दे है ना, यही ना है एक्स माइनस वन, तो हम क्या किए कि वन माइनस एक्स लिख दिए, क्या गलती है ये? ये सही है, कोई गलती नहीं है। आप कहोगे सर फर्क तो पड़ेगा, तो हम कहेंगे नहीं फर्क पड़ेगा, क्योंकि पावर इवन है ना, पावर इवन है ना, छः है ना, दो हो चार हो छः हो, तो आप ए माइनस बी करो चाहे बी माइनस ए करो, ए माइनस और बी और बी माइनस ए से क्या फर्क पड़ता है? एक माइनस का ही तो फर्क पड़ता है।
जैसे देखो, जैसे देखो हम तुमसे बोल रहे हैं कि जैसे, अ, तुम क्या कर लो ना कि तीन माइनस छः का होल स्क्वायर कर लो या फिर छः माइनस तीन का होल स्क्वायर कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। यहाँ पे आपका माइनस तीन का स्क्वायर होगा और यहाँ आपका तीन का स्क्वायर होगा, तो आफ्टर ऑल रिजल्ट आपका प्लस नाइन ही आएगा। उसी तरह से आप कुछ भी कर लो, वन माइनस टू का पावर सिक्स कर लो और टू माइनस वन का पावर सिक्स कर लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। यहाँ माइनस वन का पावर सिक्स आने वाला है और यहाँ माइनस वन का पावर सिक्स आने वाला है, सॉरी प्लस वन का। तो वन का पावर सिक्स करो तो भी वन आएगा, माइनस वन का पावर सिक्स करो तो भी वन आएगा। बात समझ में आई कि नहीं?
यस सर आ गया।
तो ये तभी, ये तभी होता है जब पावर इवन होता है। अगर पावर ऑड रहेगा तब हम ए माइनस बी को बी माइनस ए नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि उस समय माइनस बाहर रहेगा। तो उस समय अगर लिखना होगा तो क्या करेंगे, तो एक माइनस बाहर खींच के आ तब उसको लिख देंगे। ऐसा क्वेश्चन आएगा तो बताएँगे, वैसे बता देते हैं। जैसे x माइनस वन का पावर अगर मान लो सेवन रहता तो हम इसमें से माइनस कॉमन भी बाहर निकाल सकते हैं और उसके बाद हम इसको क्या लिख देंगे, वन माइनस एक्स का पावर सेवन। समझ रहे हो बात को ना?
Yes sir.
चलिए, तो ये तो हो गया हल्का सा इंट्रोडक्शन आपका इसके बारे में। अब इसको हम लोग फिर से, फिर से वही कहानी है कि अगर, अगर माइनस बीच में आ गया है तो अल्टरनेट क्या चलेगा, माइनस चलेगा ना।
Yes sir.
तो six C zero minus six C one x plus six C two x square minus six C three x cube minus, sorry plus six C four x four minus six C five x five और plus six C six x six. अब जरा बताओ कि ये जो रिजल्ट हमें पाना है एक्स प्लस वन का पावर सिक्स और एक्स माइनस वन का पावर सिक्स, इन दोनों को जोड़ने से मिलेगा कि घटाने से?
Sir जोड़ने
क्योंकि बीच में हमें प्लस चाहिए, बीच में हमें प्लस चाहिए, तो हम क्या लिख देंगे, ऐड। अब ऐड लिख दें अगर मान के चलिए, तो क्या हमारे दोनों इक्वेशन में साइन नीचे का चेंज करने की जरूरत है या सिंपल ऐसे ही रहने देंगे?
सिंपल रहेगा।
सिंपल रहेगा, क्योंकि प्लस करने से जब हम प्लस से मल्टीप्लाई करते हैं ब्रैकेट में तो प्लस वाला रिजल्ट कोई भी चीज़ को चेंज नहीं करेगा, जो है वही रहेगा, क्योंकि प्लस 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 होता है, प्लस माइनस माइनस होता है, तो प्लस करते समय टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे बताओ, जब जोड़ रहे हैं हम तो हमारा एल एच एस वाली क्वांटिटी क्या आएगा, ये लिखें तो क्या आएगा, ये लिखें तो एक्स प्लस वन का पावर सिक्स और प्लस एक्स माइनस वन का पावर सिक्स आएगा, और अगर ये लिखें तो क्या आएगा, वन प्लस एक्स का पावर सिक्स और प्लस वन माइनस एक्स का पावर सिक्स, दोनों तो सेम ही है, अलग थोड़ी है। अब ये वाला ये वाला जुटेगा ना, ये वाला कटेगा क्योंकि एक प्लस एक माइनस गायब, ये ये जुटेगा, ये वाला ये वाला कटेगा क्योंकि सेम चीज़ है, सिक्स सी थ्री प्लस में और सिक्स सी थ्री माइनस में, एक्स का पावर तीन भी सेम ही है, एक्स का पावर तीन भी सेम ही है, ये जुटेगा, ये कटेगा, फिर से फिर ये जुटेगा। तो जरा बताओ कि दो दो बार नहीं हो जा रहा है, six C zero six C zero को दो बार जोड़ेंगे तो दो सिक्स जीरो, उसी तरह से ये six C two six C two दो बार जुटेगा, सेम ही चीज़ को अगर दो जोड़ोगे तो दो टाइम्स लिख सकते हो ना, तो दो बाहर कर लेते हैं common, plus six C two x square है ना, प्लस उसी तरह से सिक्स सी टू के बाद जंप होके फोर पे जाएगा क्योंकि थ्री वाला कटा हुआ होगा, एक्स फोर, फिर फाइव वाला कटा हुआ होगा और six C six x six, इसे याद भी कर लो तो ज़्यादा बेहतर है। तो इसको सबसे पहले इन्होंने सिंप्लीफाई करके बोला था कि आंसर क्या होगा, चलो सिंप्लीफाई कर भी लेते हैं हम इसे, थोड़ा सा और कर लेते हैं। क्या होगा ये two times of six C zero का वैल्यू कितना हो जाता है, वन हो जाता है ना, और सिक्स सी टू का वैल्यू अगर हमको निकालना हो तो हम कैसे निकालेंगे, ऐसे सिक्स सी टू है, छः का गुना कम करते हुए दो बार तक करेंगे तो छः गुना पाँच होगा, लगातार करना होता है। दो बार करने के बाद नीचे का फैक्टोरियल दो गुने एक हो जाएगा, तो दो तिया के छः हो जाएगा, तो पाँच तिया पंद्रह, तो ये पंद्रह एक्स स्क्वायर हो गया। फिर प्लस सिक्स सी फोर का वैल्यू निकालना है, तो क्या सिक्स सी फोर का वैल्यू सिक्स सी टू के बराबर होगा?
Yes sir.
तो डायरेक्ट हम इसका फ़ायदा उठाएंगे क्योंकि सिक्स सी टू का वैल्यू हम निकाल चुके हैं पंद्रह, तो ये प्लस प्लस पंद्रह एक्स का पावर फोर और सिक्स सी सिक्स का वैल्यू तो वन हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? तो ये तो हो गया इसका सिंप्लीफिकेशन, यही इसका आंसर है। अब हमको निकालना जो है वो आगे कह रहा है कि हेंस, इस प्रकार अगर ये आप निकाल लिए तो ये निकालिए, या अदरवाइज आप ये नहीं जानते हैं तो भी ये निकाल सकते हैं, क्योंकि आप इसी को सिंप्लीफाई करिए ना। यहाँ पे जो x प्लस वन का पावर सिक्स किया हो वो मत करो आप, आप root under two plus one का पावर सिक्स को एक्सपेंड कर दो और root under two minus one को एक्सपेंड कर दो। वैसे इसको कर दिए हो तो इसी से कर लेंगे, क्योंकि दोनों में से कोई भी कर सकते हैं ना। और लिखा है इसी से इसको वैल्यू निकाल दो, या अदरवाइज मतलब आप अपने से कर लो। तो हम क्या करेंगे, आप हम यहाँ पे लिख देंगे कि root under two plus one है ना, क्या लिख देंगे, root under two plus one का पावर सिक्स और plus root under two minus one का पावर सिक्स। तो डायरेक्ट क्या हो जाएगा, टू टाइम्स ऑफ, यहीं पे वैल्यू रख दो। एक यहाँ पे मानना पड़ेगा, यहाँ पे क्या मानना पड़ेगा कि x बराबर रूट अंडर टू, बस वन तो है ही है, कोई दिक्कत थोड़ी है, एक से ना केवल रूट अंडर टू हुआ है।
Y के जगह पे तो वन है ही, तो जहाँ जहाँ x नज़र आएगा वहाँ वहाँ कर लो। तो यहाँ पंद्रह हो गया, और यहाँ पे अगर तुम जरा सोचो कि अगर x का वैल्यू रूट अंडर टू डालोगे तो रूट अंडर टू का स्क्वायर क्या बनेगा, टू बनेगा ना, रूट अंडर टू का स्क्वायर पड़ेगा ना यहाँ पे, प्लस पंद्रह, x का वैल्यू आपका रूट अंडर टू है, इसका पावर फोर बनेगा, प्लस यहाँ रूट अंडर टू का पावर सिक्स बनेगा। अब जरा बताओ यहाँ क्या आने वाला है, दो ब्रैकेट में वन प्लस ये क्या दो आएगा,
Yes sir.
तो पंद्रह दूना के तीस हो गया, फिर प्लस अगर ये चार गो रूट अंडर टू है तो दो गो दो बाहर आएगा,
Yes sir.
तो दो दूना के चार और पंद्रह चौके साठ, फिर प्लस यहाँ पे अगर रूट अंडर छः गो है तो तीन गो दो बाहर आएगा, तो दो दूना के चार दूना के आठ। अब इसको जोड़ लो, कितना हो जाएगा आपका, साठ और तीस नब्बे, साठ और तीस नब्बे, और नब्बे और एक निन्यानवे, निन्यानवे में आपको दो का गुना करना है, तो नौ दूना के अठारह और नौ दूना के अठारह एक उन्नीस, एक सौ अंठानवे इसका आंसर होगा। समझ रहे बात को? प्रिंट कर लीजिए।